Hello Everyone, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। और ये जो है आपका जो फर्स्ट चैप्टर है Business Studies का, उसका है सपोर्टिंग मटेरियल से मैं आप लोगों को ये करवा रहा हूँ। support material जो Delhi Government के द्वारा दी जाती है, काफ़ी अच्छे नोट्स बने होते हैं support material में, और Ncert की बुक का काफ़ी अच्छा निचोड़ होता है, तो काफ़ी हेल्पफुल होगा और इसके अंदर सारे key points जो हैं वो आप लोगों को मिल जाएंगे। तो पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर लंबा है तो मैं ज़्यादा बड़ी-बड़ी वीडियोज़ नहीं बनाऊंगा, छोटी-छोटी वीडियोज़ में हम लोग काम करेंगे, ठीक है। तो देखिए, अगर चैप्टर आपको एक ग्लैंस में पकड़ना है कि भैया क्या है इस चैप्टर के बारे में, तो ये आपको एक ब्रेन, ये जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो इसे हम लोग बोलते हैं ब्रेन स्टॉर्मिंग। तो ब्रेन स्टॉर्मिंग टाइप का एक दे रखा है, जिसमें key points है, उद्देश्य क्या है, विशेषता क्या है, तो पूरे सारे key points यहाँ पे दे रखे हैं। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर के आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है, या वीडियो पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। बाकी मैं एक एक पॉइंट जो भी यहाँ पर सीरीज दे रखी है उनको एक एक करके बताऊंगा ही बताऊंगा, है ना। तो चलिए, पार्ट एक नज़र में बोला हुआ है, एक नज़र में यानी कि शॉर्ट में ही हम लोग स्टडी करेंगे। मैं थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ इसको, ठीक है। ये देखिए क्या बोला हुआ है कि प्रबंधन यानी मैनेजमेंट है क्या, व्हाट इज मैनेजमेंट। तो अन्य लोगों से कार्य कराने की कला को प्रबंधन कहा जाता है। देन मतलब क्या है कि आप किसी और से कैसे काम करवा सकते हैं उसे मैनेजमेंट कहा जाता है, ठीक है। कि आप वो इंसान अपनी मर्जी से आपके कहने पर काम करे, दैट इज मैनेजमेंट। ब्लैकमेलिंग नहीं कह रहा हूं, मैनेजमेंट कह रहा हूं। ब्लैकमेलिंग में भी होता है पर वो नहीं करना है, उसे उसकी मर्जी नहीं होती ना, ठीक है। तो प्रबंधन यह निर्धारित उद्देश्यों को प्रभावी ढंग से एवं दक्षतापूर्ण करने के लिए किए गए कार्यों की प्रक्रिया है। तो देखिए, वैसे तो ये हिंदी मीडियम का है, लेकिन मैं इंग्लिश मीडियम के बच्चों के हिसाब से भी बोल देता हूँ कि इसका मतलब क्या होता है कि इसके उद्देश्य यानी इसके ऑब्जेक्टिव जो होते हैं वो फिक्स होते हैं, इफेक्टिव होना चाहिए, दक्षतापूर्ण यानी एफिशिएंट होना चाहिए। तो आप किसी अपने ऑब्जेक्टिव्स को कितने इफेक्टिवनेस के द्वारा और कितनी एफिशिएंसी के द्वारा पूरा करते हैं, इसको हम लोग मैनेजमेंट कहते हैं। और to get a work done by other people is also known as management, है ना। तो प्रक्रिया में प्रबंधन के कार्य क्या-क्या होते हैं। अब प्रबंधन यानी मैनेजमेंट में क्या-क्या चीजें हैं जो हेल्पफुल होती है, तो नियोजन यानी प्लानिंग, संगठन यानी ऑर्गेनाइजिंग, नियुक्तिकरण यानी स्टाफिंग, निर्देशन यानी डायरेक्टिंग, नियंत्रण यानी कंट्रोलिंग। ये हमारे पांच जो हैं क्या है, काम है। कौन कौन से, फिर से देख लेते हैं। हमारे पांच काम कौन कौन से हैं, नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण, निर्देशन और नियंत्रण। यानी कि इंग्लिश में बोल देता हूँ, planning, organising, staffing, directing and controlling. ये आपके अलग अलग चैप्टर्स है जो आप पढ़ोगे। अतः हम ये कह सकते हैं कि बेसिकली प्रबंध को प्रभावशीलता और कार्यक्षमता से लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु कार्य कराने की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। यानी बेसिकली अगर आपको मैनेजमेंट को एक्सप्लेन करना है तो आप ये कह सकते हो कि how can you get work done effectively and efficiently.
from others, this is known as management. ये भी एक तरीके से आप कह सकते हैं, ठीक है। इसका उद्देश्य सर्वमान्य लक्ष्यों यानी उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु किए जाने वाले प्रयासों के संबंध में मार्गदर्शन करना होता है। एक मैनेजर जो होता है, मैनेजर खुद काम नहीं करता, वो मार्गदर्शन करता है, यानी कि वो लोगों से काम करवाता है कि आपके जो भी उद्देश्य है, व्हाट एवर योर, आपकी कंपनी का जो भी ऑब्जेक्टिव है, उसके लिए आप जो काम करवा रहे हो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, मैनेजमेंट बोलते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर दो वर्ड आते हैं, एक होता है प्रभावपूर्णता और एक आता है कुशलता, यानी कि इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी में क्या अंतर है। तो समझो, मैं आपको सिंपल से बता देता हूँ, यहाँ पर है, आप इसे पढ़ सकते हो, मैं सिंपल बता देता हूँ। किसी काम को टाइम पर पूरा करना ये आपकी इफेक्टिवनेस को दिखाता है, और किसी काम को कम लागत में पूरा करना ये आपकी एफिशिएंसी को दिखाता है। यानी कि अगर आप समय के साथ कंपैरिजन कर रहे हो तो यू आर इफेक्टिव, अगर आप लागत को कम कर रहे हो, कॉस्ट इफेक्टिव कर रहे हो, then it you are efficient. तो आपकी एफिशिएंसी कब देखी जाएगी, जब आपकी कॉस्ट मिनिमम हो। आपका इफेक्टिवनेस कब देखा जाएगा, जब आपने काम समय पर पूरा कर लिया है, ठीक है। यहाँ पर एक केस स्टडी दे रखी है, क्या बोला हुआ है, रामा कैथल्स लिमिटेड कंपनी है, उसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है कि ट्वेंटी थाउजेंड शर्ट्स पर मंथ जाने चाहिए, पाँच सौ रुपए की लागत पर तैयार करने हैं। कारखाना प्रबंधक यानी जो मैनेजर है उसने उस उद्देश्य को चार सौ पचास रुपए में सक्षम कर लिया। तो आप क्या बता सकते हैं कि वो प्रबंधन है या कुशल है, प्रभावी है या नहीं है? तो देखो इसमें ये तो नहीं बोला ना कि उसने महीने के बाद किया, उसने ये कहा है कि अच्छा उसने एक महीने में पूरा कर लिया है, तो टाइम पर पूरा किया है तो यस वो प्रभावी यानी इफेक्टिव भी है। उसने 500 की जगह साढ़े चार सौ में, यानी जो लागत है उसे और कम कर दिया, कॉस्ट इफेक्टिव बना दिया, तो यानी कि वो एफिशिएंट भी है। अब प्रबंधन की अगर मैं विशेषता की बात करता हूँ तो प्रबंधन की जो पहली विशेषता होती है वो होती है उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया। उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया से अर्थ ये है कि प्रबंधन का जो उद्देश्य होगा वो पहले से सेट होगा। आप जब भी कोई मैनेजमेंट करते हो तो मैनेजमेंट पहले से ही ऑब्जेक्टिव फिक्स होते हैं उसके। ये जो संगठनात्मक उद्देश्य यानी कि ऑर्गेनाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव होंगे उसे प्राप्त करने में क्या करती है, हेल्प करती है। उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, उद्देश्य के लिए काम करती है। जब आपके पास कोई ऑब्जेक्टिव होगा तो ही आप मैनेजमेंट करते हो। दूसरा, सर्वव्यापी है, यानी ये हर जगह पाया जाता है, कोई सामाजिक जगह हो, आर्थिक और राजनीतिक हो, हर जगह मैनेजमेंट पाया ही जाता है। कैसा भी संगठन हो, कैसा भी ऑर्गेनाइजेशन हो, घर में भी हमारे मैनेजमेंट होता है, ठीक है। तभी तो आ, काफी फिल्मों वगैरह में देखा होगा ना कि फीमेल्स को हम लोग होम मिनिस्ट्री भी बोल के नाम से जानते हैं, घर में वाइफ को होम मिनिस्ट्री कहा जाता है, ठीक है। तो वो यानी कि क्या, मैनेजमेंट, मिनिस्ट्री मैनेज करती है मैनेजमेंट। नेक्स्ट, बहुआयामी गतिविधियां, यानी कि ये मल्टी डायनेमिक वर्क करती है। मल्टी डायनामिक, ये एक काम नहीं करती, ये एक साथ कई सारे कार्य करती है। ये लोगों, ये जो काम हो रहा है उसको देखती, मैनेज करती है, जो लोग काम कर रहे हैं यानी व्यक्ति उनको मैनेज कर रहे हैं, और जो काम हो रहा है यानी ये काम को मैनेज करती है, ये व्यक्तियों को मैनेज करती है, और परिचालन यानी ऑर्गेनाइजेशंस को भी ये मैनेज करती है। एक मैनेजमेंट जो होती है वो कई तरह की गतिविधियों से संबंधित करती है, वो सबसे काम करवाती है। तो प्रबंधन लोगों से कार्य करवाने की कला है। प्रबंधन संगठन में विभिन्न क्रियाओं को पूर्ण करने में भी सक्षम है। यानी अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक संगठन है, तो उसके अंदर भी काम करवाने में मैनेजमेंट जो होती है वो सफल होती है। नेक्स्ट, निरंतर चलने वाला यानी कंटिन्यूअस प्रोसेस है। देखिए इंग्लिश मीडियम वालों को भी हेल्प मिल जाए इसीलिए बोल रहा हूँ। तो ये क्या है, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। मैनेजमेंट कंटिन्यू चलती रहती है, एक चीज़ का मैनेजमेंट खत्म हुआ दूसरे का चालू हो जाएगा, दूसरे का तीसरे का, ठीक है। तो प्रबंधन के कार्य जो है वो हमारे वही दे रखे हैं, वही नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण जो दे रखे थे, नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण, निर्देशन और नियंत्रण, यानी कि planning, organising, staffing, directing and controlling, ये भी लगातार ही चलती हैं, ठीक है। सारे मैनेजमेंट के काम में मैनेजमेंट के साथ साथ ये भी चलते हैं। दूसरा, एक इंसान कभी अकेले मैनेजमेंट नहीं कर सकता। मैनेजमेंट एक सामूहिक क्रिया है, इट्स अ ग्रुप एक्टिविटी. ये एक ग्रुप एक्टिविटी, एक सामूहिक गतिविधि है। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अनेक लोग जो होते हैं, बहुत सारे लोग जो होते हैं, वो एक संगठनात्मक उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, कार्य करते हैं। कोई भी प्रबंधकीय निर्णय अकेले नहीं लिया जा सकता, चाहे वो आपका मार्केटिंग मैनेजमेंट हो, चाहे वो फाइनेंस मैनेजमेंट हो, सबके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक सामूहिक क्रिया में यानी ग्रुप डिस्कशन के साथ करना पड़ेगा। नेक्स्ट, ये गत्यात्मक कार्य है, यानी कि गत्यात्मक का मतलब ये होता है कि अगर जैसे जैसे टाइम चेंज होगा, जो जैसे जैसे परिस्थिति आएंगी, आपको उस हिसाब से अपने मैनेजमेंट में चेंज लाना पड़ेगा। तो इसमें आप चेंज कर सकते हो, ये वाइब्रेंट है, ठीक है, ये स्टैगेंट नहीं है, ये वाइब्रेंट है, ये रुकी हुई नहीं है, वाइब्रेंट है, ये ये चेंज हो सकती है। जैसे जैसे आपका बढ़ेगा ये वैसे वैसे क्या करेगी, अपने आप को चेंज करेगी। लाइक यहाँ पर एग्जांपल दे रखा है, मैकडोनल्ड्स का जो मेन्यू है वो इंडिया में चेंज किया गया है, तो उस वजह से देख सकते हैं ऐसे कई सारी चीज़ें जो विदेशों में कुछ और दे रही थी, इंडिया में कुछ और दे रही, क्योंकि यहाँ के लोगों को मसाला पसंद है, बाहर मसाला पसंद नहीं होता है, तो वो डिशेस को चेंज करते जगह के हिसाब से। अब जैसे कि हम लोगों को lockdown में रहने की आदत नहीं थी, पर कोरोना की वजह से lockdown में रहना सीख गए, ऑनलाइन क्लासेस आ गई, तो मैनेजमेंट क्या है, वाइब्रेंट है, चेंज होती रहती है। नेक्स्ट, उद्देश्य शक्ति। उद्देश्य शक्ति यानी कि मैनेजमेंट एक ऐसी शक्ति, पावर है, उद्देश्य की बात कर रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव पावर की बात कर रहे हैं, जिसे देखा नहीं जा सकता बल्कि पर उसको महसूस किया जाता है। मैनेजमेंट को आप देख नहीं सकते, मैनेजर को देख सकते हो ना, मैनेजमेंट को नहीं देख सकते, पर मैनेजमेंट को फील कर सकते हो कि ये अच्छा है या बुरा है। तो एक संगठन उद्देश्य की ये जो दे रखा है यहाँ पर, जब एक संगठन उद्देश्य में उद्देश्यों को योजनाओं के अनुरूप प्राप्त किया जा रहा हो तो कहा जाएगा कि ये प्रबंधन अच्छा है। बोले मतलब जब एक ऑर्गेनाइजेशन में आपके जो ऑब्जेक्टिव्स है वो प्लानिंग के साथ पूरे हो रहे हैं, जैसी प्लानिंग की हुई है आपने उसके जैसा ही पूरा हो रहा है, तो हम कहेंगे कि ये एक अच्छा मैनेजमेंट है, ठीक है। तो आज जो है मैंने आपको बेसिकली मैनेजमेंट की डेफिनेशन बताई है, मैंने आपको एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस में अंतर बताया है और मैंने आपको प्रबंधन की यानी मैनेजमेंट की विशेषताएं या लक्षण बताए हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। नेक्स्ट क्लास में मैं इसके आगे के पॉइंट्स लेके आऊँगा। मैं नहीं चाहता कि बहुत बड़े बड़े वीडियोस बने, तो अभी के लिए आज के लिए इतना ही। एंड वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। And thank you, thank you for your time.